पुज्य गुरुदेश्री हजारो प्रवचनों मा पोताना स्वदेश माजु निरंतर रहवानी भावना व्यक्त करता श्रिमद राज चंद्रजीना लखाणों नो आधार आपे छे। एवी भावना घूटे छे। आएकावतारी महापुरुष माटे मंगल मूर्ति कहान गुरुदेव फर्मावे छे। मावे छुटी गयो छे। एक आवतारी थाई स्वर्ग माँ गया छे त्यारी महिमानिक स्वर्ग छे त्यां गया छे। जहांती मनुख सेंग नोख जवाना छे। कियोग पामीन मोख जवाना छे। जवेलेनों धंदों हता हैं जवेलेनों लाखो रुप्या नहोटा पंदा। जवेलेनों अशिर्ष करमन भोग छे। भोग मोय वशे शरे। कहीं राग भाग रही जाई छे जी राग छुड़ तो नती ते थी अमने एम लागे छे के अशेश कर्मनों भूग छे भूग ओ अशेश रे ते थी देह एक धारीन है जाशों स्वरूप स्वदेश ले एकाद दे धारन करी मनुशों में स्वदेश्मा परमात्रा थुआना चेगे श्री दिगंबर जैन स्वाध्याय मंदिर ट्रस्ट सोनगर द्वारा प्रकाशित विक्रम संबत ओगणिसो पंचानु इस्वी सन ओगणिसो ओगण चालीस राजकोट ना चोमासा दर्म्यान श्री आत्म सिध्धी शास्त्र पर थैला प्रवचनों मा थी पूज गुरुदेव श्री कांजी स्वामीना श्रीमद राज चंद्र संबंधी विशिष्ट उद्गारों सत्नो नकार करनारा घणा छे तो पन वितराग सर्वग्नना शासन्नी जैवंत प्रभा छे साचा धर्मने टकमू छे तेथी श्रीमद राज चंद्र जेवा पवित्र आत्मा पन पांचमा आराना छेडा सुधी रह छे साधारन लोकोंने नरुचे तेवी आवाद छे वर्तमान लोकोंना विप्रित अभिप्राइथी तद्दन जुदू छे एवा सनातन सत्यने नगन सत्यने जाहेर करिये छे जेने साचुं हीत साचुं सुख जोईतु होई तेणे अविरोधी न्याय मार्गने समझवो पडशे हुँ चोकस कहुँ छों के गुजरात काठिया वाड मा सवरास्ट्र मा वर्तमान काड मा मुमुक्षु जीवोंना परमुपकारी होई तो ते श्रिमद राजचंद्र छे गुजराती भाशा मा आत्म सिध्धी लखी ने जैन शासननी शोभावधारी छे आ काड मा तेमना जेवा महत पुरुष में जोया नथी तेमना एक-एक वचन मा उन्डू रहस्य छे ते सत समागम विना समझाय तेम नथी श्रिमद ने ते वकतना द्रव्य, क्षेत्र, काडनी खबर हती तेथी बहु जोर मा आवया नहीं तेथी बहु प्रकाश मा आवया नहीं तेमने कहिँ छे मारू लखान, मारू शास्त्र मध्यस्त पुर्षोज समझी शक्षे विचारी शक्षे, महावीर ना कोई पण एक वाक्यने यथार्थ पणे समझो, शुद्ध अंतह करण विना वीतराग ना वचनोंने कोन दादाप्षे आबधा अंतरना उदगार हता, वड़ी हाल मा श्री समय सार्जी परमागम शास्त्र वंचाय छे, तेनी प्रभावना करनार पाण श्रीमद राज चंद्र हता पोतानी हयाती माज तेमने परम शुरूत प्रभावक मंडळ नी स्थापना करी, तेमनों देश महान आचार्योंना आगम शास्त्रोंने संशोधित करीने छपाववा नोहतो ते मंडळे ओग्णीस वर्ष पहला, विक्रम संबत ओग्णीसों छोंत्तेर मां एक हज्जार समय सार्जी शास्त्र आचार्य वर कुंद कुंद भगवान रचित महा सूत्र छपाविऊं ते परमागम शास्त्रनों हाल काठ्यावाड मां सारा प्रमाण मां लाभ लेवाई छे ए समय सार्जी ना करता श्री कुंद कुंद आचार्य दिगंबर महा समर्थ मुनी हता ते आ काले जाते महा विदेक शेत्रमा साक्षात त्रिलोकनात सर्वग्न भगवान सीमंधर प्रभुपासे गया हता त्या तेमने आठ दिवस समवसरणमा भगवाननी वानी सामडी त्या थी आवी समय सार ग्रंथनी श्लोक बद्धर रचना करी ते समय सार शास्तरनी आ काले प्रथम जाहरात करनार श्रिमध राजेचंद्र छे माटे तेमनो अनन्त उपकार छे तेनो लाब अत्यारे घणा भाईयो तथा बहनो ले छे ति श्रिमध नोज उपकार छे हाल मा तेनी बे हज्जार प्रत गुजराती मा छपाई छे, तेनो लाब लेनार ने पण श्री मद उपकारी गणाई गुरुदेव श्री ना जिगनासु भगतो, सवराष्ट्र, गुजरात अने देश भर मा ठेर ठेर प्रसलेला हता तिमने नियमित पणे गुरुदेव श्री नो संदेशों मलतों रहे इवा पवित्र उदेश्य थी शाश्वत सुख नो मार्ग दर्शावतु आत्मधर्म नामना अध्यात्मिक मासिक पत्रिकानों सोनगर्थी प्रकाशन शरू थयू आदर्णिय मुरब्बी श्री रामजी भाय मानेक्चन दोशी ना तंत्री पदे डिसेंबर इस्वीशन उग्णिसो ते तालिस थी आ मासिक शरू थयू शरू वात्मा तेना सैंकडो ग्रहको हता अनादी थी जीवनी अवस्था माचार्तो नुकसानी नो धन्धो केम अटके अने शुद्धता केम प्रक्टे इक पूज्य गुरु देवश्री तारिक बे बे उग्णिसो चुम्मालिस ना रोज पांच बोल द्वारा आपणने समझावे छे आज सुधी तें परने किंचित मातर लाब के नुकसान करियोंज नथी आज सुधी तने कोई ये किंचित मातर लाब के नुकसान करियोंज नथी आज सुधी तें सतत तारा माटे एकलो नुकसान नोज धन्धो करियोंछे अने साची समझन नहीं करे त्या सुधीते चाल शेज ते नुकसान तारी क्षणिक अवस्थामा थायूंँछे तारी वस्तुमा नती कर्यूं तारी चैतन्य वस्तु ध्रूव अविनाशी छे माटे ते ध्रूव स्वभाव तरफ लक्ष कर तो शुद्धता प्रक्टे नुकसान तले अटण लाभनो धन्दो थायूंग अग्यार प्रवचनों करया त्यार्थी आवें। परियाय निकरता ज़रव York City ढेजिभार जवी से अवरकरता अपना निप्राकास्टा जारी झधत कहे कि ईष्वर करता छे हर तरे परमातमा अशे प्रभू तू परनौ करता नहिं रागनो करता नहीं पन्तारी परियाय नोकर तरेल करता नहीं आहा उखर्ता पणानी छेली हज़ त्या ल。」 त्याँ पुर्शारत न थिन गाऊंड हुचै ये पुर्शारत छे मंभाए। छेम परियाए थाय तेने पर्ण जानवी छे कर वी न थी आ-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा येम आईने वन विस्माहमाई बन मोक्षन जाने छाने मुझ या-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा येम समझे छे कह करम गरिकाव दमा। क्रम्बद मां तो पराकाष्टा अकरता पड़ानी चे यहां केछे कि त्या अध्रवगूम परी आएनो विकल्प चे ने यह पन जी क्रम्बद नो निरने ही नाई यह हार मां द्वलाश यहां गून ने मूतिये भी परी आए कि ने हार उपे करीने हार मून असमारी द reflects ही आए हुं हमये की बीड़या भुदधाई इस पर मंचे अधर भुदधवी एक कही है गाहर भुदधबय यह पनो जॉप ने तरन शे प्थीर याओ अननत नुन्चे याओ आई तो हेम केऊंच है कि दर्वगुने परिया अरियंत ना विजारी ने तें ताराग मिजारे आगा प्रभू ये पन एक विकर्प मा उबो सगी आत्मधर्म मासेक ना प्रचार्थी सोनगड ना आ प्रभावशाडी संतनी अध्यात्मख्याती सामधी ने तथा तेवो श्री द्वारा थैली दिगंबर जैन धर्मनी अद्भूत प्रभावना देखी ने इंदोर ना शेठ हुकमचन जी चांदी ना समयसार जी ने जिन्मानी ना कबाट मा बिराजमान करवाना त्रण दिवसना उत्सव मा भागलेवा प्रथम बखताव्या वैशाक वद आठम संबत 2001 तारिक 36945 ना रोज शेठ जी ना सुहस्ते चांदी नू समयसार बिराजमान करें त्यारे तेवो हर्ष पुर्वक बोल्या धन्य सरस्वती माता आप मेरे शिर छत्र हो उत्सव धर्म्यान प्रथम दिवसेज पुज्य गुरुदेव श्री नो प्रवचन सामभरती वक्ते सभाभाच शेठ जी बोली उठ्या कुंद कुंद भगवान ने शास्त्रों में सब बात कही है किन्तो उसका रहस्य समझाने के लिए आपका जन्म है वीचे दिवसे मोख्ष मार्ग प्रकाशक परना निश्चय व्याभार नी संदी पूर्वक प्रवचन सामभरती वक्ते बोल्या महराज जी, कुछ लोग कहते हैं कि आप व्यवहार का लोप करते हैं लेकिन मैं समझता हूँ कि आप तो निश्चय व्यवहार का सच्चा ग्यान दिखलाते हैं दिवसे दिवसे बत्ती जती जिगनासु मुमुक्षुओनी संख्याने लिधे प्रवचन वक्ते स्वाथ्याय मंदिर नो हौल पन नानो पड़वा लागयो तेथी पाँच हजार चूरस फूट नो विशाल हौल श्री कुंद कुंद प्रवचन मंडप बंधावानू नक्की थायू माक्षर सुद्ध दशम संबंध बे हजार बे तारिक चौद बार उग्णी सो पिस्तालिस ना रोज सवारे आठ वागे शेट्ष्री हुकमचंजी ना सुहस्ते शिलान्यास्थ हैू आवक्ते जारे गुरुदेवश्री ना प्रवचन मा उपादान निमित संबंधी छणावट आवी त्यारे शेट्जी बोली उठ्या कि आप निमित का निशेद नहीं करते हैं किन्तु आप ऐसा बताते हैं कि जब उपादान स्वयम कारिरुप परिणत होता है तब निमित स्वयम ही हाजिर होता है वड़ी जारे पुझ्य गुरुदेवश्री ये प्रवचन मा कहिऊं जे भावे तिर्थंकर गौत्र बंधाए ते भावे मोक्ष ना पमाए पन ते भावने स्वभावना जोरे छेदी ने मोक्ष पमाए छे आवाद सांभरताज शेट जी उचुड़ी पड़या ओहोहो सम्यक द्रिष्टी के सिवा कौन ये बात समझ सकता है आपके पास मोक्ष जाने का सीधा रास्ता है आप तो महवीर भगवान और कुंद कुंदाचार्य देव का मार्ग प्रकाशित कर रहे हैं आजना तारिक चाउत बार ओगणी सो पिस्तालिस ना मंगल प्रवचन मा पोतानी नेशंक पणे वर्तती ग्नान धारानी अंतरंग परिणती नी वाद करता कहे छे हे सिमंधर परमात्मा आप तो पूरी परिणती ने पाम्या छो आपने साथे राखी ने अमे पन साधक माथी पूरा थवाना छिए वच्चे विग्णाज न थी वच्चे विग्णा आववानूज न थी जे भावे साधक दशामा उपड़िया छिए तेमा फेर न थी न थी न थी सम्यक दर्शन ग्नान चारित्र रूप मोक्ष मार्ग नी निर्मन परिणती ने प्राप आ मुक्ति पुरीना यात्रिक कहान गुरुदेव नी शंकता आदी आश्ट गुण संयोक्त साधक धर्मातमा आ प्रतिहत पणे केवण ग्नान लेवाना छे अने तेमा बच्चे कोई पण प्रकार नो विग्ण न थी जाववानू एवी अदभुत निश्चिंतता तेवो श्री ने वर्ती रही छे पोतानी पुर्णताना कोल करार अत्यारेज करी रहा छे आज वर्षे श्रुत पंचमीन रोज तारिक पाँच छ उगणिसो छेतालिस न दिव से श्री समय सारजी शास्त्र पर सात्मी वखत प्रवचनों पूर्ण थाया प्रवचन न आन्ते दिव्य भाव श्रुत ग्नानी कहान गुरुए फर्माविऊं आ शास्त्रमा गंभीर रहस्यो रहेला छे गुरु गंवगर समझाय वू न थी दोड़सो वर्ष पहना थैला पंडिज जैचन जीए कहिँ आ ग्रंथ नो गुरु परंपरा थी विच्छेद थैगयो छे परंतु अत्यारे ते विच्छेद फरी ने अतूट पणे संधाय रहो छे गुरु परंपरा आ विच्छिन पणे चाले छे श्री कुंद कुंद आचार्य देवनी कृपाथी सेवा थी आ आत्माने भावशुरुत मणियो छे अने तेथी तेमनी कृपाथी आ समय सार्नी परंपरा संधाय गई छे सीमंधर भगवाननी ध्वनीना लाब थी अने कुंद कुंद प्रभुनी कृपाथी तेमज पोतानी पात्रता थी मुमुक्षुओना महा भाग्ये आ समय सार्नी परंपरा चालू थाई गई छे अने आचार्य श्री नो आशय जड़वाय रहयो छे आ रिते शुरूत धारा अच्छिन न छे सम्यग नान जैवन्त वर्ते छे अत्यन्त भाव विभोर थैने कुरुपाळू गुरुदेव श्री ए आपणने जे कहिँ ते एम सूच्वे छे कि पूर्वे सिमंधर भगवाननी दिव्यत्वनी साम्ढेली तेना संस्कार्थी तेवो श्री ने लाब थायो छे वर्तमान मा आ चार्य श्री कुंद कुंद भगवानना आगमने कारणेज भूली पडेली परिणतिये निजधर ने जोयू तेमज पोतानी बालपण थी सत्यनी शोध माटे अंतर नी खटकने कारणे आ पूर्व पूर्शार्थ करतां तेमज मुमुक्षु जीवो ना भाग्यो दैना कारणे आ समय सार्ची ग्रंथनी परंपरा चालू थै गई आचार्य भगवान ना कहवानों पण आशय जड़वाई रहो छे किमके पोताने निर्मण सम्यग्नान वर्ती रहूं छे अने ते दिन प्रते दिन व्रुधी गत्थातू रहे छे निर्मणता वत्ती जाय छे अने आ प्रतिहत भावे इस सम्य ग्नान केवण ग्नान ने बोलावी रहूं छे वड़ी आश्रुत धारा हवे अ विच्छिन पणे पंचम काणना अंत सुधी चाल छे एवी आ मंगल भविश्य वाणी आपणने अश्रुत ग्नान धारी संत बतावे छे हवे एज दिव से श्री समय सारजी पर आठमी वखतना मंगल प्रवचनों शरू करतां ग्रन्थादी राज नो अदभूत महीमा करतां समय सार मर्मगन संत फर्मावे छे के सभामा प्रवचन रुपे आठमी वार वन्चाय छे अंदर पोताना स्वाध्याय माटे लगभग 20 वार वन्चाय गयूं छे परन्तु एकाई वधारे नथी समय सार ना भावनो आशे समझी ने पोते एकाव वतारी थाई जाई एटलू नक्की करी शके जे यथार्त तत्वग्नान करे तेने एकाव तरी पणानो निह संदे निर्णाई थाई शके छे आ समय सार आ काडे भव्य जीवों नो महान आधार छे पुझ्य गुरुदेव श्री वारम वार प्रमोत पुर्वक फर्मावता श्री समय सार आ शरीरी थवानू शास्त्र छे आ महान परमागम गुरुदेव श्री ने इस्विशन 1922 महात मा आव्यो आजे इस्विशन 1946 सुधिमा पोताना अंतरंग स्वाथ्याय माटे 20 वखत सांगो पांग आ ग्रंथनू अम्रोत पान कर्यूं द्रव्य द्रष्टी प्रधान आ ग्रंथमा आ ध्यात्मरसिक महापुरुषे एवूंते शूं जोयूं आ प्रश्णनों गंभीरता थी विचार करवा योग्य छे जैन जगतमा स्वाध्यायनी प्रवृत्तिनों योग शरू करनारा संथ आतमार्थी जीवोनों उत्साह जगारता फर्मावे छे जे आ समय सार्मा कहेला भावोनों आशय समझ शे तेने जरूर पोतानेज एक आवतारी पड़ानों निरने थाई जशे अब परम तत्वग्नानी संतना उपदेशनों निमत्त पामिने पुर्शार्थ मूर्ती पुज्यश्री न्यालचंद भाई सोगानी जी आनू जीवन्त उदाहरन छे पुज्यश्री सोगानी जी इस्विशन उग्णिसो छेतालिस माज प्रथम वकत सोनगड़ मां आ संतना दर्शन अने वाणीनों लाभ ले छे प्रथम दिवसेज श्री गुरुनों मंगल बोध मल्यों के ग्नान अने राग जुदा छे प्रथम रात्रे स्वरूप सन्मुक ताना कोई अपूर्व पुर्शार्थ वड़े पोताना परमात्माना दर्शन कर्या अतीन द्रिय स्वरूप नी अनुप होती थै एक भव्य जीवनी संसार यात्रा समाप्त थै पूज्य गुरुदेव श्री श्री सोगानी जीना आ साधारण पुर्शार्थ नी मुक्त कंठे प्रशंसा करता कहे छे तो राशन होतार आपा कहां मरत में मिववद में यह कहते हैं प्रभू इस शुद गिनान आत्मा का त्रिकाली जे शुद गिनान उसकी परंती परियाए में शुद गिनान संड्यक दर्शंसे हुआ मिला तो इस शुद गिनान परंत जीव चखन के राज में दिखे तो गनी लिखा है एक बाई कि चकरवरती चखन को नहीं साथ है चखन को साथ है घूरीदरडिष्ति प्रकाष मिला में रुष्रव्त कुमारें तेर्डरउन दुरश्टी प्रकाष मिला है दुझ ओ थे दुझदर दुझिटरी प्रकाष करें दो आए साफोो को वग का अछने होने में वहह लेए का जो बाहा जों टे सिक बाहतों है समय के याँ पाया शिलिए कि आए पास बाहेटे कि अभ्याद बावा का मि उठास आर आ पन्म करते हैं लिए या है तो प्रभुति नहीं है और प्रभुति नहीं उसका दरुष्य प्रखाष। नहीं मिलना कि लाजी तो नगा दुख्वानगे नहीं नहीं है ཁई द्रुष्य प्रखाष नहीं को मिलने कि यह तो कि यह वोड़ा में आत्म जान में संकित हुआ इतना कहा कि राज से भिन प्रभू अंदर है तो सारी राज साज से सवार तक ज्यान में लगाया राज से भिन राज से भिकलप से भिन करते करते सवार पड़े पले निर्वी कलप उसिन्यक दशन होकर बूट भी यह रसोड़े में बहुत सक्ति आखिर मैं में बहुत साज सांती से ने छोड़ कर स्वर्व में चलेगे इस वी सनोगणी 146 ना मार्च मास नी 7, 8, 9 तारीखे त्रण दिवसनु भारत वर्षिय दिगंबर जैन विद्वत परिशदनु त्रीचु अधिवेशन सोनगड मा भर्वा मा आवियूं बनारस्ना सिध्धान्त शास्त्री पंडित कैलास चंजी तेना अध्यक्ष हता भारत भर्मा थी सुप्रसिद एवा 32 स्विद्वान पंडितों अहीं आव्या हता पुज्य गुरु देवश्री नी अध्यात्म रसिक वानी थी तेमज रात्री नी तत्व चर्चाना माध्यम थी आ प्रखर पंडितों नी अनेक शंकाओ तेमज प्रश्नों ना खुलासा थया हता तेमने संपूर्ण आदरभाव अने संतोश व्यक्त करयो हतो विद्वत परिशदे पुज्य गुरु देवश्री प्रत्य बहुमान पूर्वक अभिनंदन्नो सर्व सम्मती थी एक प्रस्ताव पसार करे लो प्रमुक्ष्री कैलाश्चंद्र जी ये पुताना वक्तव्यमा कहिऊं यहां महाराज जी से हम सबको नई त्रिष्टी मिली है आज 2000 वर्ष के बाद भी मैं महाराज जी को कुंद कुंद स्वामी के मूर्ती मंत रूप में देख रहा हूँ और मेरी पुनह पुनह यही भावना है कि महाराज जी को साक्षात कुंद कुंद के रूप में देखूँ विद्वत परिशद ना मंत्री श्री फूल्चंजी सिध्धान्त शास्त्री सोनगड ना आध्यात्मिक वातावरण थी खुबच संतुष्ट थाया तेमने कहिँ श्री कांजी स्वामी युग प्रवर्तक पुरुष्ट छे शासक छे और साधारन व्यक्ती छे एगनिह संदेवाद छे श्रीमान शेठ हुकम चंजी ना आगमन पची अन्या विद्वत परिशद ना सम्मेलन पची गुरुदेवश्री नो प्रभाव तेमच अध्यात्मनो प्रचार समग्र भारत देश मा जड़प्ती फेलावा लागयो इस विसन ओग्णी 48 मा पुझ्य गुरुदेवश्री ने भूद भविश्यनी संधी बतावतूं एक मंगल स्वपनु आव्यूं तेना खुलासा माटे पुझ्य बहेंश्री ने बोलावया ते वक्ते पुझ्य बहेंश्री ये पोताना निर्मन चातिस मरण ग्नान मा आवेली पुझ्य गुरुदेवश्री नी अने बनने बहनों ना संधी बद संबंध नी बद्धीज वात कही मतूपनुथ कर नी बद संधीन हिए ने थी तो क्यांथ कि हमें आई यान ना से बद्धु अंदर थी नकी थे गयों से udah दे पर कर दब दी नकी थे गयों से अनधर दीन किव्यों से अन्थ ने नकीश बापशत me नकीशो निके जो कीशन के महाविदी मा भी भाई जो भी विराज्य छे विराज्य छे राज कुमार तरीके पिता जी हाथी ने खोड़ा अब जोनी पैदाश होती महिनाई अब जोनी पैदाश ने घरे हाथी खोड़ा था एनो मुग राज कुमार तो कुमकुम्द आचा संबत वगुन पचास्मा भगवान पासे गया आता है थी जारे हुँपन आतीने होदे भगवान दर्शन करवा कुमकुम आचान दर्शन करवा समस्रमा बेलो आई वाथ भापू जिलनी वाथ भाव और भगवान आम उख माथी निप्लेजी वातूं छे जेवी वातूं छे क्या आजीव आप एन कोणा दो मैं ननर्शन सबिकिना दो कि सउंगे दो कि आएम बेन कुन औरक थी बेन ये ये κूंड़ना द were on लिएगेज है जेवी देशन के आएफ एक सा इन इप्स से होझाव था वाद पुझ्य गुरुदेव श्री भाट एक पुर अमारी वाद बहुत जिनी से यह वाद बहुत बहुत मोड़े के ठीक शोबे नहीं पाकि आई थिया मेरी नस्वर्ग माजवाना चीए आई थिया देल थवाना चीए पुझ्य गुरुदेव श्री भावी ना तिर्थंकर भगवंत नो मंगण द्रव्य होआनी जान थताज मुमुक्षु समाज मा अपूर्व हर्षो लास छबाई गयो तेज वर्ष थी गुरुदेव श्री ना मंगल जन्मोच सव उजवानी शरुवात थै ते वर्षे वैशाक सूद बीजे ते वो श्री ने ओगण साइठ मुँ वर्ष बैस्तों हतू सोनगड मा ते समय मा इलेक्ट्रिक नी सगवण पन नोती छता घेर घेर दीपकोनी ज्योतियो जगमगी उठेली सवारे गुरुदेव श्री ना कल्यान कारी प्रवचन बाद अनेक महानो भावोय अंतरमा रहेलो गुरु महीमा प्रसिद्ध करयो आधर्णिय श्री रामजी भाई मानेक्चन दोशिये कहिँ आजे परम पुझ्य सद गुरुदेव श्री ने 58 मुँ वर्ष पूरु थाई ओगन साइट मु वर्ष बेसे छे पुझ्य गुरुदेव श्री ना प्रतापे अत्यारे महान धर्मकाल वर्ती रहो छे आधर्णिय पंडित श्री हिम्मत भाईये आ पवित्र ग्नान अवतार पुरुष माटे कहिँ चैतन्य विहारी गुरुदेव श्री नो आंतरिक जीवन भेद ग्नान में परम पवित्र होवाव उप्रांत बाहियमा पण तेमने आश्चर्य कारक प्रभावनानो योग वर्ते छे जेना लिधे भारत वर्ष माँ एक आध्यात्मिक योग प्रवर्ती रहो छे खरे खर गुरुदेव श्री ये आ काल मा ग्नान मूर्ती आत्मानो सम्यक दर्शनना महिमानो निश्चय नयनी मुख्यतानो द्रव्यनी संपून स्वतंत्रतानो अने समय सारनो एक युग सर्जन करी दिधो छे हूं ग्नान मूर्ती आत्मा छूं एम निशंक पणे कहनार कोई देखातू नोतूं एवा समय मा गुरुदेवे समय सार द्वारा परम चमतकारिक आत्मतत्वने अनुभव्यो अने अनुभव जनेत श्रत्धाना वजर खड़क उपर उभा रहीने जगतने दिव्यत्वनी ना ठंधेरा संपड़ाव्या सहित्य प्रकाशन द्वारा धर्म प्रभावना आत्मधर्म मासिक पत्रनु प्रकाशन तो चालू जहतूं साप्ताहिक पत्रिकानु प्रकाशन शरू थयू तेनु प्रकाशन पण इस्विशन उग्णिसो बासट सुधी चालू श्री दिगंबर जैन स्वाथ्याय मंदिर ट्रस्ट सोनगड नी सहित्य प्रकाशन समेती द्वारा दिगंबर आचारियोना तथा मान्यवर पंडित वर्योना ग्रन्थोनु गुजराती मा प्रकाशन चालू थयू ब्रह्मचारी हरीलाल जैन द्वारा बार सहित्यनु विपुल प्रमाण मा प्रकाशन थयू सोनगड मा बपोर्ना प्रवचन पछी पूज्य बेंश्री अने पूज्य बेंद्वारा जिन मंदिर मा नियमित देव शास्त्र गुरुनी भक्ती करवामा आउती तेना निमित्ते जिनेंद्र स्तवन मंजरी स्तवन माला विगेरे पुस्तकोनु प्रकाशन थयू भर युवान वय आजीवन ब्रह्मचर्यनी प्रतिगना लेनार बाल ब्रह्मचारी श्री चंदुभाई जोबाल्यानो पन सहित्य प्रकाशन मा घणो फालो छे तेमनेज श्री समयसार कलश्टीकानो गुजराती अनुवात करयो ब्रह्मचारी चंदुभाई पुज्य गुरु देश्रीनी सेवामा अन्तिम ख्षण सुधी तत्पर रहाता सोन गढमा बपोर्ना प्रभाई